हालेलुया। परमेश्वर का धन्यवाद हो ये सुंदर समय के लिए जो परमेश्वर ने आ, हमें ये दिया है। और विशेष करके मैं प्रभु का धन्यवाद देती हूँ कि एक बार फिर से आ, मैं परमेश्वर के जीवित और सामर्थी वचन को लेकर के आपके समक्ष खड़ी हूँ। और हम जब भी अपनी कलीसिया में खड़े होते तो आ, लगभग हमारे पास दो सवाल होते। और सबसे पहला सवाल ये होता कि क्या खुश हैं, और जब हमारी कलीसिया के सभी लोग उस खुशी को जाहिर करते। और यदि ये सवाल मैं इस समय में मैं बोलूं कि क्या मेरी कलीसिया के लोग खुश हैं, तो मैं इस बात को जानती हूं कि जो अपने घरों में हैं उनमें से कोई भी इस बात को नहीं कहेगा कि अपने घरों में रह करके हम खुश हैं। और दूसरी बात, मैं इस समय में बैठ करके मैं थोड़ी देर के लिए इस बात को मैं सोच रही थी कि जब भी मैं खड़ी होती तो हमेशा अपने लोगों से पूछती कि क्या वो वचन को सुनने के लिए तैयार हैं। और इस समय में अगर ये मेरा सवाल हो कि क्या वो वचन को सुनने के लिए तैयार हैं, तो मैं सोच रही थी कि जिनको पसंद होगा वो बोलेंगे कि हाँ और सुनेंगे, और जिनको पसंद नहीं होगा वो बंद कर देंगे। तो भी हम इस बात को जानें कि परमेश्वर महान और सामर्थी परमेश्वर वो हमको अवसर देता है कि हम परमेश्वर के जीवित और सामर्थी वचन को सुन सके। और इस समय में हम थोड़ा समय के लिए परमेश्वर के वचन में जाएंगे। और मेरे साथ यदि आपके पास बाइबल है तो आप निकाल करके पढ़ सकते हैं प्रकाशित वाक्य उसका चौदह अध्याय और तेरह पद को। और परमेश्वर का वचन यहाँ पर कहता है,
फिर मैंने स्वर्ग से यह शब्द सुना, लिख, जो मृतक प्रभु में मरते हैं वे अब से धन्य हैं। आत्मा कहता है, हाँ, क्योंकि वे अपने सारे परिश्रम से विश्राम पाएंगे और उनके कार्य उनके साथ हो लेते हैं।
हालेलुया। सो परमेश्वर का धन्यवाद हो कि परमेश्वर का जीवित वचन यहाँ पर कहता है। और जो मैं आपके साथ आ, बांटना चाहती हूँ इस आ, पद का दूसरा भाग है। और बाइबल कहता है कि आत्मा कहता है हाँ, क्योंकि वे अपने सारे परिश्रम से विश्राम पाएंगे। और उसके बाद आगे बाइबल कहता है
और उनके कार्य उनके साथ हो लेते हैं।
और उनके कार्य उनके साथ हो लेंगे। और यहाँ पर परमेश्वर का वचन इस बात को बता रहा है कि स्वर्ग में जब हम प्रभु के योग्य यदि हम हो और जब हम स्वर्ग में जाएंगे तो बाइबल इस बात को बताता है कि उनके कार्य उनके साथ हो लेंगे। सो हम में से प्रत्येक इस बात को जाने कि हमारे कार्य हमारे साथ होएंगे और वही निर्धारित करेगा। और परमेश्वर के वचन में प्रकाशित वाक्य को जब मैं पढ़ती हूँ, जब सात कलीसिया के विषय में वर्णन को जब मैं पाती हूँ, तो बाइबल इस बात को बताता है, उस काम के विषय में बाइबल बात करता है कि किस प्रकार का काम हमारे साथ होगा और कैसा काम जो है वह हमारे जीवन में होगा। और जब परमेश्वर का वचन ये मुझको मिला तो मैं कुछ बातों पर विचार कर रही थी जो मैं आपके साथ बांटूंगी। और हम इस बात को जानें कि विचार करें थोड़ी देर कि ऐसा कौन कौन सा काम है जो हमारे साथ हो लेगा, ऐसा कौन सा काम है जिसको हम करेंगे तो हमें इनाम मिलेगा। लेकिन इस बात को याद रखिए कि मैं बाइबल को पढ़ने के बाद और अपने जीवन में जिन अनुभवों को मैंने प्राप्त किया है उस अनुभव के अनुसार मैं आपके साथ इस बात को मैं बांटना चाहती हूँ कि प्रतिदिन हमारे लिए नया हो सकता है। प्रतिदिन हम परमेश्वर के काम को एक ही बार में समझ नहीं सकते हैं। और परमेश्वर जब किसी को बुलाता है तो एक ही बार में वो सारे काम को नहीं समझा देगा कि तुम्हें इन सारे कामों को इस इस प्रकार से करना है। पूरे जीवन के काम को वो एक ही बार में दे देने वाला परमेश्वर नहीं है, लेकिन वो प्रतिदिन हमको सिखाने वाला परमेश्वर है, प्रतिदिन नया हो करने वाला वो परमेश्वर है। और आज मैं और आप इस बात को सीखें कि बाइबल मुझको और आपको सिखा रहा है कि उनके कार्य उनके साथ हो लेंगे, अर्थात मेरे और आपके काम भी हमारे साथ हो लेंगे। और हमको विचार करना है। परमेश्वर के वचन में एक धनवान का वर्णन है और जिसको हम सब जानते हैं, मत्ती रचित सुसमाचार उसके उन्नीस अध्याय को जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर धनवान का वर्णन है। और बाइबल इस बात को बताता है कि उसको अनंत जीवन चाहिए था और अनंत जीवन को प्राप्त करने के लिए वो यीशु मसीह के पास जाकर एक बहुत अच्छा सवाल करता है। और सोलह पद को जब हम पढ़ते हैं तो बाइबल इस प्रकार से कहता है,
एक मनुष्य यीशु के पास आया और उससे कहा, हे गुरु, मैं कौन सा भला काम करूं?
हे गुरु, मैं कौन सा भला काम करूं?
काम
वहां पर वो बोल रहा है, स्पष्ट इस बात को पूछ रहा है कि मैं कौन सा भला काम करूं। प्रकाशित वाक्य तो बाद में इस बात को बता रहा है कि उनके कार्य उनके साथ हो लेते हैं, लेकिन धनवान ने जान लिया कि कुछ तो उसको करना होगा जिसके करने के बाद ही वो अनंत जीवन को प्राप्त करेगा, क्योंकि उसके सवाल हैं यीशु मसीह के पास आकर के वो पूछ रहा है कि ऐसा मैं कौन सा भला काम करूं कि उसके बाद मैं अनंत जीवन को पाऊं। और उसने जान लिया था कि उसको कुछ करना है। आगे जब हम इस बात को पाते हैं तो बाइबल इस बात को बताता है कि प्रभु यीशु मसीह ने उसको कहा कि आज्ञाओं को माना कर, और उसने भी बहुत अच्छा जवाब दिया कि वो तो बचपन से आज्ञाओं को मानता है, बचपन से आज्ञाओं का वो पालन कर रहा है। पर यहाँ पर देखिए, जो मैं जिस तरफ मैं आपके ध्यान को ले जाना चाहती हूँ वो ये है कि वो आकर के यीशु मसीह से पूछा कि कौन सा काम मैं करूं, और यीशु मसीह उस उसको आज्ञाओं को मानने के लिए बोल रहे हैं, और वो धनवान व्यक्ति भी बोल रहा है कि सारी आज्ञाओं को बचपन से मान रहा है। और उसी समय एक नया आज्ञा उसको मिला।
इसका मतलब है कि प्रतिदिन मैं और आप जब प्रभु के साथ चलते हैं तो प्रतिदिन परमेश्वर मुझे और आपको नए कामों को देता है। एक काम, अ, तैयार हो जाने के बाद, एक काम कंप्लीट हो जाने के बाद हमको दूसरा काम मिलता है। यहाँ पर जितनी आज्ञाओं को माना करता था वही काफ़ी नहीं था, लेकिन आगे उसके लिए एक नया आज्ञा था और उसी को जानना है, उसी को हमको समझना है, क्योंकि हमारे काम जो है वो हमारे साथ हो लेंगे। और मैं जब इस पर मनन कर रही थी तो मैं इस बात को मैं सोची कि प्रत्येक व्यक्ति को पता नहीं होता है। जितने भी आप परमेश्वर के वचन को पढ़ेंगे, परमेश्वर के दासों के विषय में जब आप पढ़ेंगे तो आप इस बात को जानेंगे कि हर एक लोगों को पता नहीं था कि उनको क्या करना है, किस प्रकार से करना है, लेकिन बाइबल इस बात को बताता है कि वो केवल करते गए। जब मैंने, अ, मिनिस्ट्री की स-, अ, शुरुआत किया, जब मैं सेवकाई को करी, तो लगभग मुझे एक शब्द मिलता है, जस्ट do it. और, अ, मैं जब ये शब्द मुझको मिला, ये वाक्य मुझको प्रभु की ओर से मिला, तो मैं इस बात को जान चुकी थी कि केवल मुझको करना है, केवल मुझको करना है और परिणाम जो है वो बाद में दिखाई देता है। वो आशीष या वो काम जो है, प्रतिफल जो है वो हमको बाद में दिखाई देता है। और इसलिए प्रभु में केवल हमको करना है, प्रभु में केवल हमको बढ़ना है। यहाँ पर परमेश्वर का वचन मुझको और आपको बता रहा है कि हमको, अ, प-, कार्य करना है और हमारे काम जो है वो हमारे साथ हो लेंगे। परमेश्वर के वचन में दूसरा राजा उसका तेरह अध्याय को जब हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर एक राजा का वर्णन है, यहोआहाज नाम के राजा का वर्णन है और एलीशा और उसके बीच में बातचीत हो रही है। और जब मैं इस जगह को पढ़ती हूँ तो बहुत अच्छा मुझे लगा कि यहाँ पर एलीशा जो है उस इज़राइल के राजा के साथ बात कर रहा है और राजा ने उसको, अ, अ, परमेश्वर के दास एलीशा ने उसको एक आज्ञा दिया, कुछ करने के लिए कहा, और यहोआहाज राजा जो है उसने किया। अट्ठा-, अ, तेरह अध्याय उसके अठारह पद से यदि हम आगे पढ़ें तो वहाँ पर देखते हैं कि बाइबल बताता है,
फिर उसने कहा, तीरों को ले। और जब उसने उन्हें लिया तब
सबसे पहले आज आप उस जगह को आप, आ, अपने घर में पढ़िएगा, पूरे उस अध्याय को आप इस बात को पाएंगे कि पहले उसे तीर चलाने के लिए कहा और जब उसने तीर चला लिया उसके बाद तीर को लाने के लिए कहा और लाने के बाद अठारह पद इस बात को बताता है कि परमेश्वर का वचन कहता है,
फिर उसने कहा, तीरों को ले। और जब उसने उन्हें लिया तो उसने इस्राएल के राजा से कहा, भूमि पर मार। तब वह तीन बार मारकर ठहर गया।
यहाँ पर बाइबल इस बात को बता रहा है कि परमेश्वर के दास एलीशा ने इस बात को कहा कि भूमि पर मार।
तीर जो है भूमि पर मार, और आगे बताता है कि वो तीन बार मार करके क्या किया, रुक गया। तीन बार मारने के बाद रुक गया। और देखिए उसको पता नहीं है कि उस तीर के द्वारा उसके साथ क्या होने वाला है, आगे उसको कौन सा काम करना है, लेकिन उसने उसको एक आज्ञा मिला कि मार, और उसने तीन बार मारा और तीन बार मार करके वो रुक गया। और बाइबल आगे बताता है,
इससे परमेश्वर के जन ने उस पर क्रोधित होकर कहा,
परमेश्वर का जन उस पर क्रोधित हो गया क्योंकि उसके लिए कुछ और रखा था। और आगे,
तुझे तो पाँच छह बार मारना चाहिए था।
तुझे तो पांच छह बार मारना चाहिए था, और
ऐसा करने से तू अराम को यहाँ तक मारता कि उनका।
ऐसा करने से तू अराम को यहाँ तक मारता कि उनका नामो निशान भी नहीं होता। यहाँ पर देख लीजिए, मैं इस बात को जब इस जगह पर मैं मनन कर रही थी तो मैं सोच रही थी कि इज़राइल के राजा को यदि पता होता कि तीर को वो केवल चला रहा है, वो साधारण काम था, क्योंकि परमेश्वर के दास ने उसको दो बार कहा था तीर चलाने के लिए अलग-अलग तरीके से। तो यहाँ अगर उसको पता होता कि केवल जमीन पर तीर मारना है और तीर मारने के द्वारा परमेश्वर जो है मेरे लिए एक नए आशीष को घोषित कर देगा और मैं आराम की सेना पर जय प्राप्त कर लूंगा, तो आप क्या सोचते हैं कि यहाँ पर देखिए क्या वो और नहीं मारता? लेकिन बाइबल इस बात को बताते हो तीन बार मार करके केवल रुक गया और इसलिए उसकी जो एक बड़ी आशीष थी वो रुक गया। और इससे मैं और आप सीखें कि हमको जब हम परमेश्वर में काम करते हैं तो हमको रुकना नहीं है, और जो हमको आज्ञा मि-, मिला, मिला है या जो हम समझते हैं उसको हमको कंटिन्यू करना है। अगर ये भी कंटिन्यू किया रहता और अधिक किया रहता तो एक बड़े जय को प्राप्त करता, बहुत ही बड़े जय को प्राप्त करता। और इसीलिए परमेश्वर का वचन मुझे और आपको इस बात को सिखा रहा है कि हमारे काम जो है वो हमारे साथ हो लेंगे, हमारे काम जो है वो हमारे साथ हो लेंगे। इन बात को हम समझें। मुझे नहीं मालूम कि और भी लोगों को कैसा प्रकाशन मिलता है या किस प्रकार से वो परमेश्वर के वचन को थामते हैं, लेकिन मैंने इस प्रकार से थामना सीखा है कि जब परमेश्वर एक आज्ञा देता है, जब तक आप उसको कंप्लीट नहीं करेंगे, पूरा नहीं करेंगे, आपके पास दूसरा नहीं आएगा। इन बातों को हमको समझना है। और यहाँ पर इज़राइल का राजा एक बड़ी आशीष को खो दिया। और ऐसे ही मैं दूसरा स्थल यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 21 अध्याय को जब मैं पढ़ती हूँ तो यहाँ पर परमेश्वर का वचन इस बात को बताता है। अगर हम 15 पद से आगे अगर हम पढ़े तो यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह का पतरस के साथ बातचीत है। और मैं जानती हूँ कि हम में से बहुत सारे लोग इस जगह को जानते हैं। और यीशु मसीह ने भी यहाँ पर 3 बार जो है वो पतरस से इस बात को पूछा।
पंद्रह पद से थोड़ा पढ़ दीजिए।
भोजन करने के बाद यीशु ने शमौन पतरस से कहा, हे शमौन यूहन्ना के पुत्र, क्या तू इनसे बढ़कर मुझसे प्रेम रखता है?
और यहाँ पर देखिए कि प्रभु यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बाद पतरस का बातचीत हो रहा है और पतरस से प्रभु यीशु मसीह पूछ रहे हैं, क्या तू इन सबसे बढ़कर मुझसे प्रेम रखता है? और बाइबल इस बात को बताता है कि उसने जवाब दिया कि हाँ। उसका जवाब था हाँ। और तीन बार बात है, आप पूरा पढ़ेंगे तो आप आगे पढ़, देखेंगे, कहता है वचन,
उसने उससे कहा, हाँ प्रभु, तू तो जानता है कि मैं तुझसे प्रीति रखता हूँ। उसने उससे कहा, मेरे मेमनों को चरा। फिर उसने फिर दूसरी बार उससे कहा,
पहली बार जब पूछा तो प्रभु यीशु मसीह ने उसके लिए एक नया आशीष रख दिया कि मेरे मेमने को चरा। और दूसरी बार पूछा और दूसरी बार पूछने के बाद उसके लिए एक नया आशीष था, मेरी भेड़ों को, भेड़ों की रखवाली कर। पहले मेमने को चरा, भेड़ों की रखवाली कर। और जब प्रभु यीशु मसीह ने तीसरी बार पूछा तो बाइबल इस बात को बताता है, सत्रह पद को जब आप पढ़ेंगे तो बाइबल इस बात को बताता है कि पतरस जो है वो उदास हो गया। उसको अच्छा नहीं लगा कि बार बार यीशु मसीह एक ही सवाल कर रहे हैं कि क्या तू मुझसे प्रेम रखता है, क्या तू इन सबसे बढ़कर प्रेम रखता है। लेकिन आ, हम इस बात को देखते हैं कि वहां पर भी प्रभु यीशु मसीह ने कहा कि मेरी भेड़ों को चरा। तीन आशीष, तीन बार सवाल, एक ही सवाल, लेकिन तीन आशीष। और यहाँ पर भी अगर पतरस को पहले ही पता होता कि प्रभु यीशु मसीह जितनी बार पूछेंगे कि क्या तू मुझसे प्रेम रखता है, क्या तू मुझसे प्रेम रखता है, और उसके बाद नई नई आशीष मुझे मिलेगी, उसके जवाब देने पर, तो आप क्या सोचते हैं कि पतरस क्या बार बार जवाब नहीं देता? क्या पतरस बार बार उसी चीज को नहीं करता? लेकिन पतरस तीसरी बार में ही उदास हो गया। कई बार हम लोग भी ऐसा ही हो जाते हैं कि जब हम काम करना शुरू तो करते हैं, एक अच्छा पहल तो करते हैं, लेकिन उस पहल को हम कर नहीं पाते हैं, पूरा नहीं कर पाते। हमारे अंदर कई बार निराशा आ जाता है और हम पूरा नहीं कर पाते हैं। और यहाँ पर ये दोनों उदाहरण मुझे और आपको इस बात को सिखाता है कि हमको अपने कामों को पूरा करना है। जो काम हमको मिला है उन कामों को पूरा करना है, और तभी हम परमेश्वर की बड़ी आशीष को हम प्राप्त कर सकते हैं, परमेश्वर की आशीष को हम प्राप्त कर सकते हैं। और परमेश्वर सच में जो बुलाता है वो विश्वास योग्य और धर्मी परमेश्वर है। और मैं सोचती हूँ कि वो पहले से ही आशीष को घोषित कर देता कि तुम्हारे ऐसे करने पर तुम इस प्रकार की आशीष को पाओगे, तो हम शायद वहीं तक सीमित हो जाते और उतने ही कामों को हम लोग करते, उतने ही कामों को करके हम आशीषों को प्राप्त करना चाहते। लेकिन आशीष कामों को करने के बाद है, काम को करने से पहले नहीं है। एक बहुत वचन मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जो धन उतावली के साथ मिले उसका प्रतिफल अच्छा नहीं होता, वो हमेशा बना नहीं रहता। और इसका मतलब है, बाइबल इस बात को भी बताता है कि जो धन यहोवा की ओर से मिलता है उसमें वो दुख नहीं मिलाता। तो हमको काम करना है, कंटिन्यू प्रभु यीशु मसीह में, अ, बने रहना है अंत तक। मैं हमेशा अपनी कलीसिया में इस बात को मैं बताती हूँ कि हमको अंत तक बने रहना है। और यहाँ पर मैं और आप आज इस समय में सीख रहे हैं परमेश्वर के वचन में कि हमको हमारे काम को पूरा करना है, क्योंकि कुछ और जाए या ना जाए। प्रकाशित वाक्य को जब आप पढ़ेंगे तो वहाँ उपवास, प्रार्थना, बाइबल पढ़ना, इन बातों को नहीं लिखा हुआ है, ज्यादा महत्व नहीं दिया गया। वो व्यक्तिगत है कि हमको तो उसको कंटिन्यू करना है। लेकिन जब सात कलीसिया के विषय में बाइबल बात करती है तो कामों पर जोर दिया गया है कि कौन सा काम तुम कर रहे हो और कौन सा काम तुमने छोड़ दिया है। इन बातों को हमको समझना है। और इसलिए परमेश्वर का वचन कह रहा है कि हमारे काम हमारे साथ हो लेंगे, हमको केवल करते रहना है, करते रहना है। और इसीलिए परमेश्वर के वचन में जब मैं उत्पत्ति की पुस्तक उसका छठवां अध्याय को जब मैं पढ़ती हूँ तो नूह के विषय में भी मैं इस बात को मैं, अ, देखती हूँ। छठवें अध्याय और तेरह पद से जब आप आगे पढ़ेंगे तो यहाँ पर भी उसने काम किया बिना किसी आर्गुमेंट के, बिना किसी तर्क के, बिना कुछ प्रभु के सामने बात रखने के, और उसने काम किया। और हम सब उस जगह को, अ, पाते हैं कि प्रभु, अ, यहोवा परमेश्वर ने, अ, नूह को चुना, क्योंकि परमेश्वर की दृष्टि में संसार जो है वो बिगड़ चुकी थी और परमेश्वर ने एक योजना बनाया जहाज बनाने का, उस परिवार को बचा लेने के लिए जिसमें आठ प्राणी थे। और परमेश्वर बचा लेना चाहता था क्योंकि वो धर्मी था, परमेश्वर के साथ चलने वाला व्यक्ति था। परमेश्वर ने उसको देखा और बनाने के लिए कहा, और बाइबल इस बात को बताता है कि उसने किया। पढ़िए तेरह पद से।
तब परमेश्वर ने नूह से कहा, सब प्राणियों के अंत करने का प्रश्न मेरे सामने आ गया है, क्योंकि उनके कारण पृथ्वी उपद्रव से भर गई है, इसलिए मैं उनको पृथ्वी समेत नष्ट कर डालूँगा। इसलिए तू गोपेर वृक्ष की लकड़ी का एक जहाज बना ले, उसमें कोठरियाँ बनाना और भीतर बाहर उस पर राल लगाना। इस ढंग से तू उसको बनाना। जहाज
यहाँ पर बाइबल इस बात को बताता है कि उसको कैसे बनाना है, परमेश्वर ने बताया किस प्रकार से बनाना है इसको बताया। और उसके बाद परमेश्वर और क्या-क्या चीजों को करेगा ये पूरा पूरा उसके पास जो है वो बातें नहीं थी, लेकिन इस बात को बताता है परमेश्वर का वचन कि उसने गोपेर के वृक्ष की लकड़ी को परमेश्वर ने चुना और उसको जहाज बनाने के लिए कहा। और जहाज की लंबाई जो है वो 300 हाथ, चौड़ाई 50 हाथ और ऊंचाई जो है वो 30 हाथ। और साथ ही साथ में खिड़की बनाने के लिए कहा, एक दरवाजा बनाने के लिए कहा, तीन खंड बनाने के लिए कहा। और जब मैं विचार कर रही थी कि हमारे काम हमारे साथ हो लेते हैं, आप सोचिए कि बाइबल इस बात को बता रहा है। हम यहाँ पर जब पढ़ते हैं कि नूह ने जहाज बनाना शुरू किया, हमें नहीं मालूम कि उसकी फैमिली उस काम को किया या नहीं किया। हमें ये नहीं मालूम कि जिस जगह पर वो रहता था वहाँ के लोगों ने विश्वास किया या नहीं किया। लेकिन एक कठिन समय था और कठिन समय में बिना बरसात, बिना बरसात, बिना पानी गिरे, बिना मेह बरसे उसने इस काम को किया। और थोड़ा सा मैं विचार कर रही थी कि शायद जिस दिन वो काट के लाया होगा तो उसके बाद सोचा होगा पता नहीं अब क्या होगा, या वो बस अब मैं थक गया इतना नहीं बना सकता, या मुझे कोई और सहायक दे दे। ये उसकी बातें नहीं थी। जो काम उसका था उसने किया। और हम इस बात को जानते हैं कि उस काम को करने के कारण वो और उसका घराना बच गए। सो चाहिए मेरे प्रियो कि जो हम परमेश्वर के वचन को जो हम सुन रहे हैं, हम इस बात को जाने कि हमारे काम, हम इस धोखे में ना रहे कि जो हम काम कर रहे हैं वो परमेश्वर से छिपा हुआ है या परमेश्वर सब जानता है। पर इस बात को हम जाने कि जो हमने किया है या जो हम कर रहे हैं वो हमारे साथ हो लेगा। हमारे काम जो है वो हमारे साथ हो लेगा और उसी के बाद निर्धारित होगा न्याय के बाद कि क्या होगा। तो हमको थोड़ा विचार करना है और इन घटनाओं से हमको सीखना है। और इस बात को जाने, आज मैं स्पष्ट इस बात को बोलना चाहती हूँ कि पूरा पूरा प्रभु बैठा करके एक एक चीजों को नहीं बताने वाला, थोड़ा सा आपको मिलेगा और वो जो थोड़ा मिलेगा उसमें आपको करना है। यदि अनंत जीवन केवल उस दस आज्ञा को मानने के द्वारा धनवान को मिल जाता तो बाइबल इस बात को बताते उसने तो स्पष्ट प्रभु यीशु मसीह से कह दिया था कि मैं तो इसको छुटपन से, मैं तो बचपन से इसको मानता हूं, लेकिन उसके पास एक नई आज्ञा आ गई। और हम इस बात को जाने कि इज़राइल का राजा इस बात को जानता कि तीर को अगर वो और चलाएगा चार बार, पांच बार, दस बार, ऐसा अगर उसने और चलाया तो पूरे अराम की सेना पर जय पालेगा, तो वो और भी तीर को चलाया होता। लेकिन उनके पास पूरा पूरा बात नहीं था, थोड़ा सा बात मिला। हमको आत्मिक जीवन में बढ़ने के लिए अपने कान को खोला हुआ होना चाहिए। छोटे से शब्द आपको मिलेंगे, छोटा सा प्रकाशन आपको मिलेगा। और मैं बड़े दावे के साथ इसलिए मैं इस बात को बोल रही हूँ क्योंकि ऐसा मेरे साथ हुआ है।
इस प्रकार से हुआ है। एक बार मैं एक, अ, पुस्तक मुझको बहुत ज़्यादा प्रभावित किया और वो पुस्तक का नाम था विश्वास की अद्भुत रेखा। और जब ये, अ, पुस्तक को जब मैंने पढ़ा तो उसमें विश्वास के विषय में बात की गई थी और रेमा शब्द जो है वो प्रयोग किया गया था। और मैंने बहुत प्रार्थना किया और प्रार्थना करके विश्वास से मैंने एक चीज़ थाम लिया और परमेश्वर के आत्मा ने इस बात को बताया कि मेरे पास भवन होगा, भवन की सेवकाई जो है वो मैं करूंगी। और मैं एक कलीसिया में खड़ी हुई और कलीसिया में खड़ी होकर के मैंने कह दिया कि परमेश्वर मुझे आने वाले दिनों में एक बड़ा भवन दे रहा है। और सब तरफ हलचल मच गया क्योंकि मेरे पास ठीक से ना तो घर था, ना खाने का था, ना कुछ नहीं था। मेरी स्थिति बहुत दयनीय थी और मैं खड़े होकर बोल रही हूँ कि प्रभु आने वाले दिनों में मुझको भवन देगा। ये 2003 की घटना थी कि मैंने लोगों के बीच में अंगीकार किया कि प्रभु मुझको भवन देने जा रहा है, परंतु उस समय तक मुझको पता नहीं था कि वो भवन कहाँ होगा, किस प्रकार का होगा, किस जगह पर होगा। लेकिन 2006 में प्रभु ने एक जगह न्यू रखवा ही दिया। सो सच में मैं परमेश्वर का धन्यवाद देती हूँ कि परमेश्वर वायदों का परमेश्वर है। और जब आप उस पे हर दिन चलेंगे, एक ही दिन चल करके आप प्राप्त कर लेंगे, ऐसा नहीं है। मैं सोचती हूँ दो डाकुओं में से एक डाकू के समान हमारा जीवन तो हो ही नहीं सकता कि उसको तुरंत तुरंत स्वर्ग का राज्य मिल गया, आज ही तू मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा। लेकिन हम में से प्रत्येक को ऐसा सौभाग्य नहीं। हमारा तो ये सौभाग्य है कि हम यीशु मसीह को जाने हैं और एक दिन काम करने के बाद हम बन जाएंगे, ऐसा नहीं है। एक ही दिन उपवास रह जाने के बाद हम बन जाएंगे, ऐसा नहीं है। एक ही दिन प्रार्थना कर लेने के बाद हम बन जाएंगे, ऐसा नहीं है। एक ही बार भवन में आ जाने के बाद हमें सब कुछ मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। प्रतिदिन, और बहुत अच्छा प्रभु यीशु मसीह ने प्रार्थना सिखाया कि प्रतिदिन की रोटी हमें दिया कर, हर दिन का मांगना है। और यदि हम हर दिन के, अ, खाने के लिए अगर हम प्रार्थना कर रहे हैं, जबकि वो साधारण प्रार्थना नहीं है, तो इसका मतलब है कि प्रतिदिन यीशु के पीछे चलना है और कामों को करना है और उन कामों को करना है जिसकी आज्ञा परमेश्वर दे रहा है। और उनकी आज्ञाओं को वही लोग सुन सकते हैं, वही लोग मान सकते हैं जो सचमुच में परमेश्वर के लिए अपने जीवन को समर्पित किए हैं। उन्हीं के पास वो आवाज आ सकती है जो समझ सकते हैं, और उनको उस पर कठिन परिश्रम को करना होगा और कठिन परिस्थितियों में भी चलना होगा, क्योंकि फ्यूचर प्लान जो है वो आपके हाथ में नहीं है। फ्यूचर प्लान जो है वो परमेश्वर के हाथ में है। बाइबल इस बात को बताता है कि वो एक को घटाता है और एक को बढ़ाता है। बाइबल इस बात को कहता है कि वो धूली पर से उठा करके चट्टान पर खड़ा करने वाला परमेश्वर है।
और आज इस समय में परमेश्वर का वचन मुझे और आपको इस बात को बता रहा है कि हमारे काम हमारे साथ हो लेंगे। सो हमको केवल काम करना है, केवल काम करना है। और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब मैं, अ, नूह के जहाज के विषय में जब मैं बात कर रही हूँ, तो जब आप आगे, अ, चल करके पढ़ेंगे तो बाइबल इस बात को बताता है कि मूसा से जब परमेश्वर ने बातचीत करना शुरू किया और मूसा जब परमेश्वर की उपस्थिति में जब चलना शुरू किया तो परमेश्वर ने भी उसको कुछ आज्ञाओं को दिया। मिलाप वाले तंबू के किस प्रकार से बनाना है, वाचा का संदूक किस प्रकार से बनाना है और किस प्रकार से चलना है। व्यवस्था की जब पुस्तक को जब आप पढ़ेंगे तो आप इस बात को, अ, देखेंगे। मैं मूसा के जीवन से इस बात को सीखती हूँ कि जब उसको समझ नहीं आता था कि करना क्या है तो उसके बाद उसको पेंडिंग रखता था, उस काम को वो पेंडिंग रख करके प्रभु के पास जाता था और जा करके पूछता था कि प्रभु इस चीज के लिए मुझे क्या करना है। और आप सोचिए कि कितना अद्भुत मूसा का जीवन, जिसके लिए खुद यहोवा परमेश्वर कह रहा है कि वो मेरे भाई के समान है, जिसके लिए परमेश्वर खुद कह रहा है कि वो ऐसा जन है जिससे मैं आमने सामने बातें करता हूँ। और एक एक आज्ञा उसको बताया जा रहा है कि कैसे करना है, किस प्रकार से करना है, कौन कैसा क्या खाए, किस प्रकार से रहे, किस प्रकार से उनका ड्रेस हो, एक एक चीज बहुत ही अद्भुत है। मैं इस बात को मैं सोचती हूँ कि मूसा की बुलाहट अद्भुत है, मूसा के पास प्रकाशन अद्भुत है और एक एक चीजों का बात करना अद्भुत है कि एक एक चीजों के लिए परमेश्वर ने उससे बातचीत किया। और मिलाप वाले तंबू के लिए परमेश्वर ने बात किया, लोगों को बुद्धि से भरा। केवल उसने आह्वान किया कि लोगों को क्या-क्या चीजें जो हैं भेंट के रूप में लाना है। और हम इस बात को पाते हैं कि परमेश्वर ने उसे पूरी रीति से सिखाना शुरू किया और वहां पर अपने आत्मा के काम को करके परमेश्वर स्वयं उसके साथ खड़ा होकर के उन कामों को किया है। अगर हम निर्गमन को पढ़ेंगे तो हम इस बात को जानेंगे कि वहां पर कैसे परमेश्वर ने और किस प्रकार से परमेश्वर ने काम किया। और उसके बाद जब हम थोड़ा और आगे बढ़ें तो परमेश्वर का वचन इस बात को बताता है कि परमेश्वर ने जब दाऊद को चुना तो दाऊद के अंदर एक इच्छा आई कि वो परमेश्वर के भवन को बनाए। और बाइबल इस बात को बताता है उसको तो मौका नहीं मिला, लेकिन उसके बेटे के लिए ठहराया गया कि उसका बेटा जो है वो परमेश्वर के भवन को बनाए। और हम इस बात को देखते हैं कि उसके, अगर हम पहला राजा उसके, अ, छठवां अध्याय से जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो वहाँ पर बाइबल इस बात को बताता है। और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि दाऊद जो है वो सुलेमान को इस बात को सिखा रहा है कि परमेश्वर का भवन बनाना ऐसा ही नहीं है, आसान नहीं है, बहुत बड़ा काम है, बड़े जिम्मेदारी का काम है और उसको तुमको करना है। परमेश्वर पर भरोसा करके तुमको करना है। और परमेश्वर ने अद्भुत बुद्धि को दिया, अद्भुत रीति से उसने बात शुरू किया और सुलेमान को भवन बनाने में सात वर्ष लगे। बाइबल इस बात को बताता है कि सात वर्ष उसको अपना महल बनाने में, अपना घर बनाने में तेरह वर्ष लगे, लेकिन परमेश्वर के भवन को बनाने में सात वर्ष लगा। अब आप सोच सकते हैं, है ना, कि एक साल जब एक व्यक्ति काम करता है या एक साल जब सेवकाई को करता है तो उसे लगता है कि वो बहुत कर लिया, उसने बहुत कर लिया, अब तो प्रतिफल मिलना चाहिए, हमारे लिए इनाम तो स्वर्ग में है, है ना। सात साल के बाद उसने भवन को कंप्लीट किया। हमको इस बात को सोचना है, समझना है कि प्रतिदिन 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 वो कार्य जो है वो होता गया। और आज मैं और आप परमेश्वर के वचन में से हम सीख रहे हैं कि हमारे काम हमारे साथ हो लेंगे। सो हम बड़े सावधानी पूर्वक प्रतिदिन किए जाने वाले कामों को सोचें कि हम प्रतिदिन हम क्या करते हैं, किस प्रकार से करते हैं, किस प्रकार से चलते हैं, किस प्रकार से चलते हैं। और हमको ये परमेश्वर का वचन ही हमको इन बातों को बताता है। मुझे एक स्थल मैं चाहती हूँ कि हम पढ़ें, पहला सामुएल उसका दसवां अध्याय, और यहाँ पर आ, साउल के विषय में वर्णन है। और मुझे ये जगह इसलिए अच्छा लगता है कि यहाँ पर उसे कुछ जिम्मेदारी को दिया गया, उसे कुछ जिम्मेदारी दी गई। छठवें पद से अगर हम आगे पढ़ें,
तब यहोवा का आत्मा तुझ पर बल से उतरेगा और तू उनके साथ होकर नबूवत करने लगेगा।
ये वो जगह है जब हम इस जगह को जब हम पढ़ते हैं तो हम इस बात को पाते हैं कि सामुएल ने साउल का अभिषेक कर दिया और साउल जो है राजा बनने के लिए तैयार हो गया क्योंकि उसका अभिषेक कर दिया गया और इजराइलियों का पहला राजा। और यहाँ पर उसे सामुएल के द्वारा कुछ आज्ञा मिल रहा है और वो आज्ञा है,
और तू परिवर्तित होकर और ही मनुष्य हो जाएगा। और जब ये चिन्ह तुझे दिख,
यहाँ पर देख लीजिए कि वचन कह रहा है, एक बार फिर से पढ़ दीजिए उसी को।
तब यहोवा का आत्मा तुझ पर बल से उतरेगा
यहोवा का आत्मा तुझ पर बल से उतरेगा
और तू उनके साथ होकर नबूवत करने लगेगा।
और तू नबूवत करने लगेगा। परमेश्वर का आत्मा जब तुझ पर उतरेगा तो तू नबूवत करने लगेगा और
और तू परिवर्तित होकर और ही
और तू परिवर्तित होकर,
और ही मनुष्य हो जाएगा।
यहाँ पर वचन कह रहा है कि तू और ही मनुष्य हो जाएगा। परमेश्वर का आत्मा उतरेगा। हम बड़े ध्यान से परमेश्वर के वचन को सुने कि परमेश्वर का वचन आज मुझसे और आपसे कह रहा है कि हमारे काम हमारे साथ हो लेंगे। और यहाँ पर परमेश्वर का वचन कह रहा है कि साउल के पास परमेश्वर का दास बातचीत कर रहा है कि तुझ पर बल से परमेश्वर की आत्मा उतरेगी, तू नबूवत करेगा, तू और ही प्रकार का हो जाएगा। लेकिन उसके बाद और कहता है वचन,
और जब ये चिन्ह तुझे दिखाई पड़ेंगे,
और जब ये चिन्ह होने लगे, जब परमेश्वर की आत्मा तुझ पर उतर जाए, जब तू प्रभु यीशु मसीह को जान ले, जब प्रभु यीशु मसीह को पूरी रीति से ग्रहण कर ले, तो बाइबल आगे बताता है कि जो भी काम तुझे मिले, जो भी काम तुझे ल-, मिले उसमें तू लग जाना। यहाँ पर देखिए कि राजा है और राजा को परमेश्वर का वचन मिल रहा परमेश्वर के दास के द्वारा, और, अ, कहता है शब्द यहाँ फिर से एक बार पढ़िए कि जो भी
तब जो काम करने का अवसर तुझे मिले
जो काम करने का अवसर तुझे मिले।
मिले।
कितना अद्भुत है, आप सोचिए कि कितना अद्भुत है कि यहाँ पर उसको बोला जा रहा है कि जो भी काम करने का अवसर तुझे मिले। और इसीलिए परमेश्वर का दास पौलुस लिखता है कि अवसर को बहुमूल्य समझो, अवसर को बहुमूल्य समझो। अभी वो वक्त है कि हम परमेश्वर के लिए काम कर सकें। कब्र में जाने के बाद कोई काम होने वाला नहीं है, और एक बार समय निकल गया तो दोबारा मिलने वाला भी नहीं है। तो अभी वो समय है कि हम काम करें, वो समय है। स्वयं प्रभु यीशु मसीह ने कहा अभी वो समय है कि दिन ही दिन में हमको काम करना है, क्योंकि वो रात आने वाली है जिस पर कोई भी काम होने वाला नहीं है। तो उस रात के आने से पहले जो हमें मिला है, साउल के पास भी मिला कि जो काम करने का अवसर तुझे मिले उस पे लग जाना, क्योंकि प्रकाशित वाक्य इस बात को कह रहा है कि हमारे काम जो है वो हमारे साथ हो लेंगे। सो हमको उस कार्य को समझना है, हमको समझना है। बाइबल इस बात को प्रमाणित करता है कि हमको क्या करना और क्या नहीं करना है। लेकिन मैं आज आपके साथ मैं इस बात को बांट रही हूँ कि हमारे काम जो है वो हमारे साथ हो लेंगे। तो हमारे काम किस प्रकार के हो इसको हमको बाद में देखना है, परंतु जो भी अवसर मिले है ना, अवसर को बहुमूल्य समझते हुए जो भी अवसर मिले। कई बार हम छोटे-छोटे काम के हमारे जीवन में वैल्यू नहीं होता, हम प्रभु में कई बार छोटे-छोटे कामों को हम समझ नहीं पाते। प्रभु ने इस सप्ताह में मुझे परमेश्वर के भवन का महत्व को बताया और परमेश्वर के भवन में मैं थी और उस समय मेरे मन में कुछ विचार आ रहे थे और उस समय मैं बोल रही थी कि मैं परमेश्वर के भवन को मेरा घर बोलूंगी।
अगर किसी ने मुझे पूछा तो मैं बोलूँगी कि परमेश्वर का भवन मेरा घर है। और थोड़ी देर के बाद मैं चुप हो गई और परमेश्वर की आत्मा ने मुझको इस बात को बताया कि वास्तव में परमेश्वर का भवन प्रत्येक विश्वासी के लिए उनका खुद का घर होना चाहिए। और जब वो उनका खुद का घर होगा तो उससे वो प्रेम करेंगे, उस भवन में आना चाहेंगे, उस भवन का देख रेख करेंगे, उस भवन की साफ सफाई करेंगे, क्योंकि कोई भी व्यक्ति अपने घर को गंदा रहने नहीं देता। परमेश्वर के भवन की अगर हम अपना घर समझें तभी देखभाल हम अच्छे से कर सकते हैं। और जरूर परमेश्वर से मिलने के लिए परमेश्वर के भवन में हम होएंगे। और इस महत्व को जब मैंने समझा तो वास्तव में परमेश्वर का धन्यवाद कि परमेश्वर हमको ऐसा अवसर देता है और हमको सिखाता है। और उस समय में परमेश्वर ने एक बड़ी आशीष की बात कही कि जो ऐसा समझता है और जो ऐसा करता है वो सामुएल की आशीष को पाता है। और हम इस बात को जाने कि सामुएल जब छोटा लड़का था, जब छु-, दूध छुड़ाया हुआ लड़का था, मन्नत का लड़का था, और उसकी माँ ने बड़े दृढ़तापूर्वक ला करके परमेश्वर के भवन में छोड़ करके चली गई, एली के पास छोड़ करके चली गई। एली के पास संतान थे, याजक पद उसके पास था। लेकिन जब आप इस बात को देखेंगे कि सामुएल उस जगह में रह करके देखभाल किया करता था, काम किया करता था, तो परमेश्वर ने एली को नहीं पुकारा, एली के बच्चों को नहीं पुकारा, लेकिन परमेश्वर ने सामुएल को पुकारा। और उसके जैसा कोई नबी ना तो था ना तो होगा। इस प्रकार का अभिषेक जो है सामुएल के ऊपर रहा। और ये केवल काम करने के द्वारा, सामुएल को भी पता नहीं था, एक छोटा बच्चा क्या सोच सकता है, मम्मी ला करके अगर कहीं और छोड़ दे तो वो क्या सोच सकता है, आप थोड़ी देर के लिए विचार कीजिए। पर उसको भी जो भी काम मिलता रहा होगा, जो भी एली बोल देते रहे होंगे, है ना। मैं थोड़ा देर कल्पना कर रही थी जब परमेश्वर की आत्मा ने इस बात को कहा तो मैं इस बात को सोच रही थी कि जो भी बोला जाता रहा होगा वो धीरे धीरे उन कामों को करता रहा होगा। और करके बाद में वो वहीं सो भी जाता था, वहीं लेट जाता था। और इत-, सोने पर भी आप सोचिए कि भारी निद्रा में नहीं है। हम लोग तो कई बार ऐसे निद्रा में होते हैं कि कोई उठाए तो यहाँ से जाओ, है ना, हमको उठाना नहीं चाहिए। लेकिन आप सोचिए कि वो निद्रा में है, थका हुआ है, परमेश्वर के भवन में सो रहा है, और उसने एक बार आवाज सुना, वो दौड़कर चला गया। उसने दूसरी बार आवाज सुना, वो दौड़कर चला गया। वो तीसरी बार आवाज सुना, वो दौड़कर चला गया। और परमेश्वर ने पूरे इज़राइल पर उसको नबी नियुक्त किया। और ये बातें परमेश्वर के वचन में से मैं और आप सीख रहे हैं कि हमारे काम जो हैं वो हमारे साथ हो लेंगे। सो हमको सीखना है परमेश्वर के वचन के अनुसार और निश्चिंत नहीं रहना है।
हमको निश्चिंत नहीं रहना है। पौलुस इस बात को सिखाते हैं हमें कि हमको निश्चिंत नहीं रहना है, लेकिन हमको सावधानी पूर्वक प्रतिदिन चलना है। प्रतिदिन हमको चलना है और जब प्रतिदिन चलेंगे तभी हम आशीष को प्राप्त करेंगे। यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है क्योंकि वे अपने सारे परिश्रम से विश्राम पाएंगे स्वर्ग में, और उसके बाद कोई काम धाम नहीं रहेगा। वहां पर हम नहीं मांगेंगे कि प्रभु हमने तो पृथ्वी पर ये काम नहीं किया, छूट गया अधूरा, अब पूरा कर लेते हैं। ऐसा होने वाला नहीं है, कोई चांस नहीं है, एक चांस नहीं है उसके बाद। इसलिए जो मौका, जो अवसर हमें इस समय में मिला है, उस अवसर को हम बहुमूल्य समझें। उस अवसर पर परमेश्वर के लिए खड़े हों और कामों के महत्व को हम समझें। मुझे बड़ा अद्भुत लगता है कि कहीं पर प्रकाशित वाक्य इस बात को नहीं बताता कि तुमने इतना प्रचार किया है या इतने लोगों के लिए तुमने प्रार्थना किया है या इतने ल-, लोग तुम्हारे द्वारा चंगे हुए हैं या तुम्हारे साथ ऐसा ऐसा तुमने किया है तो अब लो ये इनाम। ऐसा वाला इनाम नहीं मिला है एक भी, है ना, बिल्कुल दूसरा इनाम है। तो हम पास्टर प्रचारक को भी हमको समझना है कि हमको कौन सा काम करना है जिसके द्वारा हम इस बात को जानें कि हम इनाम को पाएंगे। किस प्रकार का हम काम करें। परमेश्वर आवश्यकता के अनुसार डेली डेली ब्रेड खिलाने वाला परमेश्वर डेली आपको क्या करना है उन बातों को आपको बताएगा, निश्चित रूप से बताएगा। और परमेश्वर जब जिस जगह पर खड़ा होता है, जब परमेश्वर काम करता है तो परमेश्वर के काम को कोई रोक नहीं सकता और निश्चित रूप से परमेश्वर उन कामों को करता है। सो परमेश्वर हमारी सहायता करे कि इस वचन के अनुसार हम आशीष को प्राप्त करें, हम उन आशीषों को प्राप्त करें जो परमेश्वर हमें देता है, हम उन आशीषों को प्राप्त करें जो परमेश्वर ने हमारे लिए रखा है। हम इन सारी बातों को समझें। आइए इस समय में हम प्रार्थना में जाएं।